नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो बैटल 2024 देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। कल पूरे देश भर में Ram Navami का त्योहार धूमधाम से मनाया गया। रामलला के सूर्य तिलक की अद्भुत तस्वीर सामने आई। जिसने भी इन तस्वीरों को देखा हर कोई भाव विभोर उठा। लेकिन Ram Navami के मौके पर हर किसी की निगाहें पश्चिम बंगाल पर टिकी थी, क्योंकि हर बार पश्चिम बंगाल से Ram Navami के मौके पर हिंसा की तस्वीरें सामने आती है, टीएमसी के गुंडागर्दी सामने आती है। पर कल ऐसा पहली बार हुआ कि पश्चिम बंगाल से किसी भी तरह की हिंसा की कोई खबर सामने नहीं आई। और ऐसा पहली बार था जब टीएमसी की तरफ से शोभा यात्रा निकाला गया था। और हाँ, कल ही के दिन ममता बनर्जी की तरफ से घोषणा पत्र भी जारी किया गया। तो Ram Navami के मौके पर क्या कुछ था पश्चिम बंगाल में, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief dr.ManishKumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
हर किसी को इंतजार था कि कहीं ना कहीं से बुरी खबर पश्चिम बंगाल से कल जरूर सामने आएगी। पुलिस भी अलर्ट मोड पे थी, लेकिन ऐसा क्या हो गया, कोई बवाल नहीं।
देखिए, आपने बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड पर्टिनेंट क्वेश्चंस आपने रेज किए हैं। पश्चिम बंगाल ही नहीं, पिछले साल उसके पहले अभी आप देखिए कि हर जगह ये Ram Navami के दौरान, शोभा यात्रा के दौरान, कभी राजस्थान से तो कभी दिल्ली से तो कभी और इलाकों से, कभी मध्य प्रदेश से पत्थरबाजी की खबरें आ रही थी। इस बार बिल्कुल साइलेंट है। अभी सोशल मीडिया पे मैं कल ही मैं देख रहा था कि जमशेदपुर के, रांची के अंदर वहां पुलिस वाले ने ड्रोन लगा करके एरिया को जांचने और परखने के लिए वो रिहर्सल कर रहे थे कि शोभा यात्रा गुजरेगी तो किस तरह से वहां पे नजर रखी जाए। तो जब ड्रोन कैमरा ऊपर गया, मुस्लिम इलाका था, तो छत के ऊपर, हर छत के ऊपर जो है वो पत्थर मिले। वायलेंस नहीं हुआ। इसका कारण पूरे देश को जानना और समझना भी चाहिए। चुनाव है इसलिए पत्थरबाजी नहीं हुई। चुनाव है, दंगा भड़क जाएगा तो भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो जाएगा, किसी ने पत्थर नहीं मारा। इसका मतलब यह है कि पहले जो कुछ भी हो रहा था that was all pre planned. वो बाकायदा नाप तौल कर कि पत्थर फेंकने से क्या फायदा और नुकसान होगा, ये सारी चीजें की गई। इसलिए सिर्फ बंगाल ही नहीं, देश भर से इस तरह की खबरें नहीं आई। इसका मतलब है कि there are people who monitor such actions.
उन्होंने इशारा नहीं किया होगा तो नहीं हुआ। वो जाकर के उन्होंने कहा होगा कि नहीं नहीं, इस बार नहीं करना है कुछ, इस बार का बदला अगले साल लिया जाएगा। इस तरह के लोग हैं पेरोल के ऊपर। तो एक कारण तो मुझे यह समझ में आ रहा है, और दूसरा कारण, जहां जहां भी, जैसे राजस्थान में जो मसला आया था, कई जगहों पे तो सरकारें बदल गई कि अब करोगे तो कुटाई खाओगे, अब मध्य प्रदेश में कोई नहीं करेगा, राजस्थान में नहीं करेगा। पिछली बार वही इसी दो राज्यों से कहानी शुरू हुई थी जो एक्सटेंड होता गया, हर जगह होता गया। योगी आदित्यनाथ ने रास्ता दिखा दिया है। तो एक तो कारण वो है, लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण कारण यह है कि प्रधानमंत्री मोदी की सरकार ने पीएफआई के ऊपर बैन लगा रखा है, तो वो खाते सीज हो गए, पैसा सीज हो गया, ये सारी चीजें जो है वो एक साथ हो गई। इसलिए खबरें नहीं आई कि शोभा यात्रा के ऊपर Ram Navami, Ram Navami के दौरान जो है वो पत्थरबाजी हो रही है। तो ये बंगाल की अगर बात करें तो टीएमसी के गुर्गे ही तो करते थे, उनको कह दिया गया कि इस साल नहीं, आगे देखेंगे, तो कुछ नहीं हुआ।
मतलब ये तो इस बात पे मुहर लगाती है कि बवाल टीएमसी के गुंडा ही करते थे।
बिल्कुल।
सर एक और सवाल है, हर बार देखा जाता था कि बीजेपी जब शोभा यात्रा को लेकर परमिशन की मांग करती थी तो परमिशन नहीं दिया जाता था, कई तरह की बवाल की खबरें सामने आती थी। इस बार बहुत इजीली परमिशन भी मिल गया, और ऐसा पहली बार क्यों था कि टीएमसी की तरफ से भी शोभा यात्रा निकाला गया? क्या कुछ है ममता बनर्जी की मजबूरी?
देखिए, मजबूरी तो चुनावी है, क्योंकि ममता बनर्जी हो या ममता बनर्जी जिस कौम को सपोर्ट करती है उसका हो, ये दोनों की मजबूरी और कॉन्स्पिरेसी एक सिमिल्टेनियसली चलती है। अगर ममता बनर्जी की बात करें पश्चिम बंगाल में, तो वो सत्ता में हैं और सत्ता में बने रहने के लिए वो कोई भी किसी भी हद तक जा सकती हैं। यही ममता बनर्जी है जिन्होंने सीएए के खिलाफ जब मुसलमानों ने आंदोलन किया तो ये यूएन को इंटरफेयर करने के लिए कह रही थी कि देखिए हिंदुस्तान में क्या गजब की स्थिति हो चुकी है, पूरा हिंदुस्तान सड़क पर आ गया है, हिंसा हो रही है, तो अब अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों को हिंदुस्तान में हस्तक्षेप करना चाहिए। लेकिन जब परेशानी पैदा हुई तो फिर वो बैकफुट पर आ गई कि गलती से ऐसी बात कह देती। ममता बनर्जी ये मुसलमानों के लार्जर कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा बन चुकी है। जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि किस तरीके से ये कॉन्स्पिरेटर जो हैं ये तोल मोल के फैसला लेते हैं कि कब हमें क्या करना चाहिए। ये आज की बात नहीं है, 1947 के बाद से ही, उससे पहले जब हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ उस समय भी ये लोग यही किए थे।
ये भारत का विभाजन करके धर्म के आधार पर एक देश बनाया और उसके बाद यहां रुकने का फैसला लिया। वो भी बड़ी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा था कि अगर यहां से सब चले जाओगे तो ये बाबरी मस्जिद अयोध्या में बना के रखे हो, ये काशी में ज्ञानवापी जो है, ये मथुरा में शाही ईदगाह है, इसकी रखवाली कौन करेगा? ये तो रातों रात खत्म हो जाएगा। मुसलमान यहां पर अगर एक बेहतर स्थिति में नहीं रहोगे तो ये संरक्षण देने वाले भी छोड़ देंगे, आंख बंद कर लेंगे और रातों रात ये सब ध्वस्त हो जाएगा, ये हिंदू राष्ट्र बन जाएगा। तो कुछ बड़े मुसलमानों ने इन तथाकथित हिंदू जो उस समय के कांग्रेसी नेता थे, जो अपने आप को ग्लोबल सिटीजन बना रहे थे, उन लोगों के साथ मिलजुल कर उसको यहां रुकने और आगे आज की स्थिति पैदा करने के लिए कही। आज ये टैक्टिकल वोटिंग करता है पूरे पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के साथ, दिल्ली में केजरीवाल के साथ, बिहार में लालू प्रसाद यादव के साथ। ये टैक्टिकल वोटिंग जो होती है वो कैसे होती है? क्योंकि इन्हें सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को हराने वाली कोई पार्टी चाहिए। तो ऐसे में पश्चिम बंगाल में अगर इस समय शोभा यात्रा पर हंगामा करे, पत्थरबाजी करे, तो फिर तो पोलराइजेशन होगा और वहां पर भारतीय जनता पार्टी का संगठन इस बीच ऐसे भी मजबूत है। जो रिपोर्ट्स आ रही है उसमें ऐसा लग रहा है कि इस बार 30 प्लस सीटें आएगी भारतीय जनता पार्टी को। ममता बनर्जी पहले से डरी है और पूरा का पूरा ये प्रायोजित किया था कि हम भी शोभा यात्रा निकालेंगे, बीजेपी को भी निकालने दो, मतलब बैलेंस ऐसे तैयार करो कि बीजेपी को आक्रामक होने का मौका ही न मिले।
बिल्कुल, आपने 30 प्लस सीट का जिक्र किया है, लेकिन जिन जिन चैनलों पे जो चुनावी सर्वे आ रहे हैं, किसी भी चैनल पे टीएमसी को जीत और या कहे कि अच्छी सीट मिलती हुई नजर नहीं आ रही है।
देखिए, वो ग्राउंड रियलिटी है। अभी जो बैकफुट पे ममता बनर्जी हैं, तीन चार कारणों से है। पहला कारण, ममता बनर्जी की वो साख, एक ईमानदार सफेद साड़ी पहनना, माँ माटी मानुस वो गरीब है, लड़ाकू है, लड़ सकती है, ये जो सारी क्वालिटी जो ममता बनर्जी को ममता बनर्जी बनाता है, उन सब में बहुत बड़ी गिरावट आई है। परसेप्शन बदल गया है ममता बनर्जी को लेकर के। कारण, ये जो घोटालों में पकड़े गए लोग, ये जो घोटाला हुआ, नोटों का पहाड़ दिखा, उसमें ममता बनर्जी की साख बिल्कुल रसातल में चली गई। अब हुआ ये कि बड़े-बड़े नेताओं को भी पकड़ के जेल में डाल दिया गया, ममता बनर्जी कुछ कर नहीं पाई। तो एक जुझारू, पावरफुल, लड़ने वाली एक शेरनी है ममता बनर्जी, उससे कोई जीत नहीं सकता। ये इमेज भी बहुत डेंट हो गया कि इसके तो हाथ पैर सब कुछ काट दिया गया, सब ईडी सीबीआई मोदी ने सबको बंद कर दिया अंदर, तो वो भी एक गिरावट है। थर्ड, जो ब्रेजन, जो मुस्लिम अपीजमेंट की नीति है। आप बंगाल में जाइए, आप किसी भी शहर में जाइए, हिंदू से बात कीजिए, बहुत सारे शहरों से हिंदू भाग रहे हैं वहां से दबी जुबान में। बंगाल की स्थिति यह है कि ममता बनर्जी के खिलाफ कोई पब्लिकली आकर के बोल नहीं सकता। कोई दुकानदार, कोई बिजनेसमैन, आप अकेले में बात कीजिए, जमकर वो क्रिटिसाइज करेगा, गालियां देगा। आप कहोगे भाई सामने में आकर के कैमरे पे बात करो, वो बोलेगा नहीं। कैमरा खुलते वही आदमी जो कैमरा बंद होने से पहले गालियां दे रहा था वो बोले कि ममता बनर्जी को वोट देंगे, वो तो ममता बनर्जी जो है वो सबसे बढ़िया लीडर है। ये घुटन, ये इस तरह का माहौल ममता बनर्जी ने वहां क्रिएट कर दिया। तो इस वजह से लोगों का रिएक्शन हो रहा है। पहले डर करके लोग ममता बनर्जी को वोट कर रहे थे, लेकिन अभी जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही है, उनके गुंडों को, बदमाशों को, तमाम लोगों को जेल के अंदर डाला जा रहा है, लोगों की हिम्मत बढ़ी है। ममता बनर्जी के लिए ये इलेक्शन, ये कोई अच्छा इलेक्शन होने वाला नहीं है।
बिल्कुल, और कल टीएमसी की तरफ से चुनावी मैनिफेस्टो भी सामने आया जिसमें सीए, NRC और UCC का जिक्र किया गया।
देखिए, ये जो टीएमसी का घोषणा पत्र है, ये ममता बनर्जी घोषणा नहीं कर रही है, बल्कि तुष्टिकरण कर रही है। घोषणा करना मतलब एक पॉजिटिव तरीके से राष्ट्र के विकास के लिए। मान लेते हैं आप लोकसभा चुनाव की के में आए हुए हो, विधानसभा चुनाव नहीं है, आप केंद्रीय नीतियों की बात करोगे, राष्ट्रीय नीतियों की बात करोगे, लेकिन आप एक स्टेट की पार्टी हो, आपका कोऑर्डिनेशन किसी के साथ नहीं है, आप किसी गठबंधन का हिस्सा नहीं हो, और आपके घोषणा पत्र में न सत्ता पक्ष न विपक्ष, दोनों में से किसी के कॉमन मुद्दे नहीं हैं, तो फिर आप अकेले दम पर बयालीस सीटों वाले स्टेट में चुनाव लड़के केंद्र में सत्ता में आने की बात सोच कैसे सकती हो, या उस तरह के घोषणा कैसे कर सकती हो कि हम ऐसे बड़े मुद्दों पर चर्चा करेंगे, सीए, NRC, UCC जैसे बड़े मुद्दे जो पार्लियामेंट से पास होंगे उस पर हम इसका विरोध कर सकते हैं, इसे लागू नहीं होने देंगे। आप कह रहे हैं अपने स्टेट की बात, लेकिन ये तो केंद्रीय कानून है, पार्लियामेंट से पास होगा। मतलब ये घोषणा पत्र मतलब मौलाना का घोषणा पत्र है, मुल्लाओं का घोषणा पत्र है, जिसमें सब जगह हाईलाइट यही किया गया कि मुसलमान जिन मुद्दों से परेशान होते हैं, जिसका विरोध करते हैं, हम भी उसका विरोध करेंगे, हिंदुओं से लेना देना नहीं है। क्या उसकी मांग है, क्या क्या करने वाले हैं, उससे लेना देना नहीं है। देश के विकास की बात वो तो बाहर की बात है, वहां तो काम करेंगे ही नहीं, लेकिन हमें मुसलमानों का वोट चाहिए और जो वैसे हिंदू अभी भी जो दिग्भ्रमित हैं उन वो लोग हमारे साथ आएंगे मोदी के विरोध के नाम पर। इन लोगों के वोट से किसी तरीके से पिछली बार की तरह ही सीटें मैनेज कर लें, 22 सीटें, लेकिन वो तो संभव नहीं है। वो कोशिश कर रही हैं कि आगे आने वाले विधानसभा चुनाव के पहले हमें इतना बड़ा शौक न लगे कि हमारे पार्टी के कार्यकर्ताओं का, नेताओं का मनोबल गिर जाए और फिर आगे विधानसभा में हमारी सरकार चली जाए।
लेकिन सारी कोशिशें तो फेल होती जा रही हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो ना ही हिंसा, ना ही बवाल, ना ही पत्थरबाजी, किसी भी तरह की कोई खबरें पश्चिम बंगाल से Ram Navami के अवसर पर नहीं आई, जो बताता है कि ममता बनर्जी चारों तरफ से बैकफुट पर आ गई है। एक तरफ भ्रष्टाचार की मार, दूसरी तरफ जांच एजेंसियों का एक्शन ममता बनर्जी के लिए मुसीबत देने वाला है। साथ ही जो चुनावी सर्वे सामने आ रहे हैं वो भी ममता बनर्जी के लिए बहुत बड़ा झटका है। और कल जिस तरह से टीएमसी की तरफ से चुनावी मैनिफेस्टो जारी किया गया वो भी ममता बनर्जी को बड़ा झटका दे रहा है। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।